हेलो डियर स्टूडेंट, हमारे Sachchidanand learning channel में आप सभी विद्यार्थियों का पुनः स्वागत है। इस वीडियो में देखिए कक्षा नाइन्थ का जो सामाजिक विज्ञान वार्षिक पेपर yearly paper 2024 यूपी बोर्ड का हुआ है। आइए इस पेपर को हम लोग अच्छे से समझते हैं कि किस प्रकार से इस पेपर में क्वेश्चन आए हुए हैं। देखिए सत्तर अंक का ये आपका पेपर है और दो खंडों में यह पेपर डिवाइड है, खंड क और खंड ख। खंड क जो है ना M C Qs based O M R है, ओ एम आर पर इसके जवाब देना है, एम सी क्यूज क्वेश्चन है। और खंड ब आपका वर्णनात्मक है, जो खंड ख वर्णनात्मक है जो कि पचास अंक का है। अब यहाँ से देखिए शुरू है खंड क बहुविकल्पी प्रश्न बीस अंक का। पहला प्रश्न देखिए, द स्पिरिट ऑफ लाज का लेखक कौन है? चार विकल्प आपके सामने है। इसमें जो ब वाला विकल्प है मांतेस्क्यू, यही राइट हो जाएगा। दूसरा देखिए, रेड के नाम से किसे जाना जाता है? चार विकल्प आप देखिए, रेड के नाम से किसे जाना जाता है? ये जो पहला वाला विकल्प है वोल्सेविको, वल बोल्शेविको जो है इनको हम रेड के नाम से जानते हैं, ए वाला विकल्प आपका राइट हो जाएगा। तीसरा देखिए, हिटलर का जन्म, हिटलर का जन्म हुआ था, देखिए ऑस्ट्रिया में होता है हिटलर का जो जन्म है, डी वाला विकल्प इसमें राइट हो जाएगा। प्रश्न चौथा देखिए, F C I, F C I का फुल फॉर्म या इसका क्या आशय है? देखिए एफ सी आई का मतलब होता है food corporation of India, food corporation of India, अर्थात जो इसमें विकल्प है ये डी वाला आपका राइट हो जाएगा। प्रश्न पांचवा देखिए, महाराष्ट्र के मध्यवर्ती पठार की क्या खासियत होती है? पांचवा देखिए, तो यहाँ पर क्या होता है कि कम वर्षा होता है, ये भी राइट है। कम उपजाऊ भूमि, यस, कांटेदार वनस्पतियां भी हैं वहाँ पे, यह सभी सही हो जाएगा, डी वाला आपका राइट हो जाएगा। प्रश्न छह देखिए, बिहार में निर्धनता रेखा से नीचे के लोगों का प्रतिशत कितना है, ये पूछा जा रहा है। वहाँ पे ना तैंतीस दशमलव सात प्रतिशत वहाँ की निर्धनता रेखा के अंतर्गत लोग आते हैं। सी वाला विकल्प आपका राइट हो जाएगा। सातवां देखिए, दक्षिण की गंगा किस नदी को कहा जाता है? दक्षिण की जो गंगा है वो गोदावरी नदी को कहा जाता है, ए वाला विकल्प इसमें राइट हो जाएगा। प्रश्न आठवां देखिए, उलर झील कहाँ स्थित है? उलर झील ये जम्मू कश्मीर में स्थित है, डी वाला आपका राइट हो जाएगा। प्रश्न नौ देखिए, सम जलवायु कहाँ पाई जाती है? सम जलवायु की बात कर रहा है तो सम जलवायु जो है ना सागर के तट के पास में ही मौजूद होती है, ए वाला विकल्प आपका राइट हो जाएगा। प्रश्न दस देखिए, रबड़ का संबंध किस प्रकार के वनस्पति से है? तो जो रबड़ होती है ना वो उष्णकटिबंधीय वर्षा वाले वन में ज़्यादातर पाई जाती है, डी वाला विकल्प आपका राइट हो जाएगा। प्रश्न ग्यारह देखिए, भारत के किस राज्य की जनसंख्या सर्वाधिक है? तो वो राज्य आपका उत्तर प्रदेश ही है, ए वाला विकल्प आपका राइट हो जाएगा। बारह देखिए, लोकतंत्र किसको प्रोत्साहन देता है? देखिए, निजी संपत्ति को, भ्रष्टाचार को, जनता के धन के अपव्यय को, यह सभी। तो ए डी वाला विकल्प इसके अंतर्गत सभी समाहित हो जाएंगे।
प्रश्न तेरह देखिए, क्वेश्चन तेरह, यंग इंडिया के संपादक कौन थे? चार विकल्प आपके सामने है। यंग इंडिया के संपादक गांधी जी थे, ये आपका सी वाला राइट हो जाएगा। प्रश्न चौदह देखिए, मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति करता है। मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति राष्ट्रपति करते हैं, ए वाला विकल्प इसमें राइट हो जाएगा। प्रश्न पंद्रह देखिए, आर्थिक रूप से पिछड़े वर्ग को आरक्षण कम से मिलना शुरू हुआ। आर्थिक रूप से पिछड़े वर्ग का जो आरक्षण होता है उन्नीस सौ तिरानवे से ही मिलना शुरू हो गया था। ए डी वाला विकल्प इसमें राइट हो जाएगा आपका। प्रश्न सोलह देखिए, इनमें से कौन सी स्वतंत्रता भारतीय नागरिकों को नहीं है? ए वाला सरकार की आलोचना की स्वतंत्रता ए है। बी वाला देखिए, सशस्त्र विद्रोह में भाग लेने की स्वतंत्रता, ये स्वतंत्रता नहीं दी गई, बाकी जो भी है ये स्वतंत्रता आपको है। ये नहीं कि आप विद्रोह कर रहे हैं वो भी माने लाइसेंस ये जो है ना अस्त्र शस्त्र रखे, बी वाला राइट हो जाएगा। प्रश्न सत्रह देखिए, छोटे किसान भारत में किसानों की कुल जनसंख्या का कितने प्रतिशत है? छोटे किसानों की बात होती है अस्सी प्रतिशत ये माने गए हैं, बी वाला आपका राइट हो जाएगा। प्रश्न अठारह देखिए, भारत में सन उन्नीस सौ इक्यानवे में साक्षरता दर क्या थी? भारत में सन उन्नीस सौ इक्यानवे की साक्षरता दर अठारह प्रतिशत मात्र थी। ये उन्नीस सौ इक्यावन की साक्षरता दर है, साक्षरता दर ए वाला आपका राइट हो जाएगा। बीसवां देखिए, लोकतंत्र में संप्रभुता किसमें निहित रहती है? तो लोकतंत्र में जो संप्रभुता है वो जनता के ही हाथ में होती है, बी वाला यहाँ पे राइट हो जाएगा। और एमसीक्यूज का एक क्वेश्चन और यहाँ पर उन्नीसवां छूटा हुआ है। देखिए, जावा में किस समुदाय के लोग कुशल लकड़हारे थे? तो वहाँ के जो समुदाय थे कुशल लकड़हारे में, वो तीसरा वाला विकल्प आपका राइट हो जाएगा, कलंक समुदाय के, कलांग समुदाय के। जो जावा के लकड़हारे थे वो कलांग समुदाय से बिलोंग करते थे, थर्ड वाला इसमें राइट हो जाएगा। अब देखिए यहाँ से खंड ख वर्णनात्मक प्रश्न पचास अंक के शुरू होते हैं, लघुत्तरी पहले दिया गया है, अस्सी शब्दों में जवाब देना है। पहला वाला देखिए, वर्साय की संधि की कोई चार शर्तें बताना है। तो देखिए उस समय क्या हुआ था, जो वर्साय की संधि हुई थी उसमें जो जर्मनी ने था, जर्मनी था, जर्मनी ने अपने समुद्र पार के जो उपनिवेश थे, तो जो जनवरी जर्मनी था, जर्मनी को क्या करना पड़ा, जर्मनी हार गई थी फ्रांस से, इंग्लैंड से, रूस से। तो जो जर्मनी था उस उसका जो तेरह प्रतिशत भूभाग था, सत्रह प्रतिशत लौह भंडार, छब्बीस प्रतिशत उसके कोयले का भंडार, तो ये सब क्या किया, हवाले करना पड़ा फ्रांस को, पोलैंड को, डेनमार्क को, लुधियाना को, और इनके हवाले करना पड़ा। ये शर्त उसमें रखा गया था। दूसरा का ये था कि जर्मनी की रही सही शक्ति जो थी पहले से, वो समाप्त करने के लिए मित्र राष्ट्रों ने उसकी सेना भी भंग कर दी थी। फिर तीसरा ये होता है इसमें कि युद्ध अपराध बोध जो अनुच्छेद के तहत युद्ध के कारण मित्र देशों की हुई हानि और जो तमाम प्रकार की तबाही थी और जितना भी नुकसान हुआ था सबका जिम्मेदार जर्मनी को ठहराया गया था। और इन सब मुद्दे नज़र देखते हुए जर्मनी पर कुल मिलाकर के छः अरब पाउंड का जुर्माना ठोका गया था। और अगला इसकी शर्त ये थी कि जो खनिज संसाधन थे, खनिज संसाधनों वाले राइनलैंड पर भी 20 के दशक में ज़्यादातर मित्र राष्ट्रों का ही कब्जा हो गया था। दूसरा देखिए क्वेश्चन क्या आया हुआ है। दूसरा ये आया है कि सरकार बफर स्टॉक क्यों बनाती है। देखिए क्या होता है, बफर स्टॉक क्या है, जो भारतीय खाद्य निगम के माध्यम से जो भारत सरकार है, भारत सरकार क्या करती है, ये अनाजों को खास करके गेहूँ, चावल इत्यादि का भंडारण करती है। गेहूँ, चावल इत्यादि को इकट्ठा करके बड़े बड़े फैक्ट्रियों, मिलों में भंडारण उनका करती है। यही जो भंडारण है बफर स्टॉक कहलाता है। उसमें होता क्या है कि जो गवर्नमेंट होती है ना, वो भारतीय किसानों से सीधे जो है ना मालों को सीधे भारतीय किसानों से खरीदती है, जो भी अनाज होंगे। आ, और उनका उनकी फसल उत्पन्न होने से पहले ही ये समझौता कर लिया जाता है, उनको उगाने से पहले ही जो भी उस वक्त न्यूनतम समर्थन समर्थित मूल्य होता है उसी पे सौदा कर लिया जाता है और उसी के माध्यम से जो है सरकारें उपज होने के बाद जो भी भंडार होता है, अनाज होती है, उसको भंडारण कर लेती है अपने कब्जे में रख करके। प्रश्न तीसरा देखिए, तीसरा प्रश्न यह है कि राष्ट्रीय जनसंख्या नीति की मुख्य विशेषताएं क्या हैं। देखिए राष्ट्रीय जनसंख्या जो नीति बनाई गई है उसमें ये जोर दिया गया है, परिवार नियोजन पर जोर दिया गया है, कम सीमित बच्चे रहें ताकि सदस्यों की संख्या सीमित रहे किसी भी परिवार में, ताकि वह जो परिवार है पूरा स्वस्थ और विकास की राह पर चले। और अगला ये होता है कि जो वंश है या परिवार की जो सीमा है वो सीमा के अंदर रहे। हर वंश या परिवार अपनी कल्याण के लिए, ये सुख शांति के लिए कम जो है बच्चे या कम जनसंख्या रखे, ये बात बताई गई है। अगला चीज़ इसमें बताया गया है कि चौदह वर्ष तक के सभी जो भी बच्चे हैं सबके लिए शिक्षा इसमें अनिवार्य होनी चाहिए। आगे बताया गया कि कि जो बच्चों की मृत्यु दर है, बच्चों की मृत्यु दर में कमी ला करके इसके तीस परसेंट, तीन परसेंट पर लाना होगा। फिर आगे बात किया गया है इसमें कि जो रोग होते हैं तमाम प्रकार के फैलाने वाली जो बीमारियां होती हैं, बीमारियों की रोकथाम के लिए बच्चों को टीका लगाना बहुत ही आवश्यक होता है। ये सब चीज़ें उसमें बताई गई हैं। और अगला प्रश्न देखिए, वन अधिनियम ने वन अधिनियम ने भारतीय चरवाहों के जीवन को किस प्रकार से प्रभावित किया, ये प्रश्न संख्या चार है, काफ़ी अच्छी क्वेश्चन। देखिए क्या होता था कि पहले जो चरवाहे होते थे मनमानी तरीके से अपने पशुओं को ले ले जा कर के जंगलों में चरण कराते थे, चराते थे और तमाम जो जंगल होते थे, पेड़ पौधे होते थे, क्षति भी होती थी। तो ये अधिनियम लाया गया लाया गया।
इस अधिनियम में क्या होता है कि उनको जंगलों में जाने पर रोक लगाया गया, चाहे वहाँ पर चारा हो चाहे न हो। जो पहले से मवेशी हालांकि वहाँ पर आते थे, लेकिन अब काफ़ी कुछ उस पर प्रतिबंध कर दिया गया। फिर अगला बात इसमें आता है कि जिन क्षेत्रों में उन्हें छूट दी गई कि यहाँ पर आप अपने पशु को लेकर के जाइए, उन पर भी बहुत कड़ी नज़र रखी जाती थी। पहले परमिट बनवाना पड़ता था, तब वो अंदर ले जाएंगे और एक समय निर्धारित होता था। तो ये जो चरवाहे होते थे जंगल में ज़्यादा समय तक रहने की आज़ादी नहीं थी, चाहे चारा हो अथवा न हो, ये तमाम प्रतिबंध वहाँ पे लगाए गए थे। और प्रश्न अब देखिए दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है, 150 शब्दों में जवाब देना है। यहाँ से प्रश्न संख्या पाँचवा देखें, ये दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है, इनको आप अच्छे से समझ लीजिएगा। देखिए जैसे कि बोला है कि फ्रांस में क्रांति की शुरुआत किन परिस्थितियों में हुई, तो फ्रांस में जो क्रांति की शुरुआत हुई थी उसके पीछे बहुत से कारण थे। पहले तो राजनीतिक कारण भी था, सामाजिक कारण भी था, आर्थिक कारण भी था और तत्कालिक जो कारण था वह भी इसमें समाहित होता है और मनोवैज्ञानिक कारण भी आता है इसके अंतर्गत। प्रश्न छः देखिए, छः है कि कृषि के पारंपरिक तरीके और कृषि के आधुनिक तरीकों में क्या अंतर है, दोनों में पूछ रहा है। देखिए पारंपरिक पूछा, पारंपरिक माने जो पुरातन काल से, आदि काल से, बहुत पहले से देश में प्रथाएं हैं कृषि के संदर्भ में, वो चीज़ें होती है। नए पुरानी पुरानी चीज़ों से पहले औजार से प्रयोग किया जाता था, खेती बाड़ी होती थी। तो क्या होता था कि कृषि के जो पुराने और गुजरे हुए बहुत से तकनीकी थी, तरीके थे, उन्हीं को ही पारंपरिक तरीका कहा जाता है। जब आधुनिक तरीके की बात करें तो आज जो नए नए चीज़ें आ रही है, नई नई तकनीकी आ रही है, यंत्र आ रहा है, उसको बोलते हैं आधुनिक तरीके। ठीक है, ये दोनों में डिफरेंस है। अगला डिफरेंस होता है कि जो पारंपरिक पारंपरिक तरीके होते थे, यानी प्राचीन काल की चीज़ें होती थी, औजार हथियार होते थे, उसमें उससे खेती करने में बहुत ढेर सारा समय की बर्बादी होती थी और उत्पादन भी उतना अच्छा नहीं मिलता था। लेकिन आज जो नई तकनीकी हैं, नई यंत्र आए हैं, इसमें समय की बर्बादी बहुत कम होती है और अच्छी उपज होती है। पहले तो रहट से सिंचाई होती थी, मोट बरहा से सिंचाई होता था, ढेकुरी से होता था, लेकिन आज उसके स्थान पर ट्रैक्टर आ गया है, तमाम प्रकार की मशीनरी आ गए हैं। पहले एक पौधे का जो बीज लेकर के फिर उसी बीज को लगातार बोया जाता था, उत्पादन कम होता था। आज हाइब्रिड बीज आ गए हैं जिससे उत्पादकता बढ़ी है। पहले लोग मानसून पर निर्भर थे, वर्षा पर निर्भर थे, लेकिन आज मानसून पर बहुत कम निर्भर हैं, अपने निजी साधन, सिंचाई के साधन उत्पन्न कर लिए हैं। ये सब चीज़ें हैं, दोनों दोनों में डिफरेंस लाती है। प्रश्न सात देखें, सात ये है, निर्धनता उन्मूलन की वर्तमान सरकारी जो रणनीतियाँ हैं उसकी चर्चा करिए। निर्धनता उन्मूलन, गरीबी का उन्मूलन। तो भारत सरकार आज गरीबी को दूर करने के लिए ढेर सारे कार्यक्रम चला रखे हैं, जैसे जवाहर ग्राम समृद्धि योजना, स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना, प्रधानमंत्री रोजगार योजना, ग्रामीण क्षेत्रों में अनेक प्रकार के मंगलमय कल्याणकारी जन कल्याणकारी कार्यक्रम में ये सभी जो है ना निर्धनता उन्मूलन के लिए कारगर हुए हैं। प्रश्न आठ देखिए, आठ ये बोल रहा कि शीत ऋतु की अवस्था और उसकी विशेषताओं पर प्रकाश डालना है। देखें, शीत ऋतु की बात हो रही है, ऋतुएं मानसून के अनुसार जो ऋतुएं हैं ना ये बदलती रहती है। मुख्य रूप से चार ऋतुओं में बांटा गया है मानसून को। एक होता है शीत ऋतु जो कि दिसंबर से फरवरी तक आती है। दूसरा होता है ग्रीष्म ऋतु जो मार्च से मई तक होती है। और उसके बाद जो बताया गया है कि आगे बढ़ते मानसून की ऋतु जून से सितंबर तक की ऋतु को बोलते हैं। फिर पीछे हटते मानसून की ऋतु जो कि अक्टूबर से नवंबर तक बताई है। तो इसमें जिक्र आपको करना है शीत ऋतु के बारे में। शीत ऋतु लगभग दिसंबर से फरवरी तक ये पूरे भारत में जारी रहती है। और जनवरी सबसे जो होता है ना कोल्डेस्ट मौसम, सबसे ठंडा महीना जनवरी होता है। और इस समय जो टेम्परेचर होता है बहुत ही लो हो जाता है, करीबन 10 सेल्सियस से 25 डिग्री के बीच में घटता बढ़ता रहता है। और जो उत्तरी मैदान होते हैं वहाँ पे जो टेम्परेचर होता है 10 सेंटीग्रेड से 15 तक हो जाता है। तो ये चीज़ होती है देश के जो वायु दाब होता है उसके हिसाब से और जो पवन धाराएँ होती हैं इन सब के हिसाब से जो टेम्परेचर होता है वो घटता बढ़ता रहता है। इसके बारे में आप डिटेल में स्टडी कर लेंगे। फिर आगे देखिए प्रश्न यहाँ पे नौवां है, विश्व के मानचित्र में इन सबको आपको भरना है। पांच अंक के होते हैं, इनका नाम भी लिखना होता है और किसी उचित चिन्ह से भी आप भरेंगे। पहला दिया है कि ये विश्व के मानचित्र में क का मित्र राष्ट्र में सम्मिलित किसी एक देश का नाम, तो वो फ्रांस होता है। मित्र राष्ट्र में सम्मिलित फ्रांस, अब फ्रांस को आपको दिखाना है विश्व के मानचित्र में। दूसरा है केंद्रीय शक्ति में सम्मिलित किसी एक देश का नाम बताइए, तो वो तुर्की होता है। तीसरा होता है भारत के उस राज्य का नाम जहां गुर्जर बकरवाल समुदाय के लोग रहते थे, तीसरा पूछा है वो जम्मू कश्मीर है। और प्रश्न चौथा है अफ्रीका का वह क्षेत्र जिसे मसाई लैंड कहा जाता है, जो खुद मसाई लैंड ही होता है, उसको आपको दिखा देना है। वह स्थान पांचवा है, वह स्थान जो सत्रह सौ नवासी की क्रांति के समय फ्रांस की राजधानी रही थी, वो वर्साय होता है, वर्साय। अब ये जो ख वाला है ये भारत के मानचित्र में आपको उचित चिन्ह से उसके नाम से ही दर्शाना है। भारत के पश्चिमी घाट से पूर्वी घाट तक बहने वाली एक नदी का नाम पूछ रहा हो तो गोदावरी नदी होती है। दूसरा होता है राजस्थान के मरुस्थल का नाम पूछ रहा है, राजस्थान के किसी एक मरुस्थल में वो थार मरुस्थल आप दे सकते हैं। तीसरा है भारत के पूर्वी तट पर स्थित एक बंदरगाह का नाम, वो पूर्वी तट पर तो विशाखापट्टनम है। और फिर आगे देखिए पूछा है उत्तर प्रदेश की राजधानी वो लखनऊ आप दिखाएंगे। गुजरात में स्थित खादी का नाम चिन्ह सहित, चिन्ह द्वारा वो कच्छ, कच्छ खादी का खाड़ी, यहाँ में स्प्रिंटिंग है वो खाड़ी होता है, वो कच्छ है। So thanks.